Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे Pahal workbook class third subject English के worksheet number four, worksheet number fifth और worksheet नंबर सिक्स। इसी के साथ देखेंगे assessment नंबर फर्स्ट का भी सॉल्यूशन, जो कि आपके पेज नंबर 54 से लेकर के 57 तक स्थित है। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हमने worksheet थर्ड तक कंप्लीट सॉल्यूशन देखा है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के उन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले देखेंगे worksheet फोर्थ का सॉल्यूशन, जो कि आपके पेज नंबर 54 पर स्थित है। यहाँ हमें क्या करना है, circle the picture of the animals that live near your home. आपको क्या करना है, यहाँ एनिमल्स दे रखे हैं, तो इन एनिमल्स से आपको पहचान करके जो आपके घर के पास में रहते हैं ना, उनके ऊपर क्या करना है, आपको सर्कल करना है। ठीक है, मेरे घर के पास में जैसे रहते हैं काऊ, कैट, बफेलो, डॉग। ठीक है, अगर आपके घर के पास में, अगर आपके पास घर के पास में गॉट रहती है तो आप गॉट पर भी सर्कल कर सकते हैं। अगर हॉर्स रहता है तो हॉर्स के ऊपर भी सर्कल कर सकते हैं, या फिर आपके घर के पास में कैमल रहते हैं, ऊँट रहते हैं, तो उनके ऊपर भी आप सर्कल कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मैंने यहाँ सर्कल किया है डॉग, बफेलो, कैट और काऊ पर। ठीक है, जो कि मेरे घर के निकट रहते हैं। इसी तरह आपको भी सर्कल करना है जो जानवर आपके घर के निकट पास में रहते हैं। ठीक है, तो इस worksheet में हमें ये सर्कल करना था। नेक्स्ट देखेंगे assessment नंबर फर्स्ट का सॉल्यूशन, जो कि worksheet फोर के बाद में है। तो यहाँ हमें क्या करना है, fill the pictures with the given colour name. यहाँ हमें कलर नेम दे रखा है, हमें क्या करना है, सिंपल कलर फिल करना है। जैसे टाई में दे रखा है ब्लैक कलर, तो हमें क्या करना है, ब्लैक कलर से इसे फिल कर देना है। जैसे इस तरह से ब्लैक कलर से इसे कम्प्लीटली फिल कर देना है। ठीक है, आपको अच्छे से फिल करना है, मैं बस बता रही हूँ आपको कहाँ कहाँ कलर करना है। ठीक है, तो इसके अंदर आपको क्या करना है, इस तरह से ब्लैक कलर को फिल कर देना है। नेक्स्ट हमें क्या बता रखा है, एक पैंट बता रखी है जो कि कैसे करनी है, ग्रीन कलर से ड्रॉ करनी है। तो यहाँ ग्रीन कलर से ड्रॉ कर दीजिए। ठीक है, इससे। नेक्स्ट है एक स्कर्ट, जो कि कैसे ड्रॉ करनी है, रेड कलर में। तो यहाँ रेड कलर को चूज करके रेड कलर से इससे बना देना है। ठीक है, इसी तरह से नेक्स्ट एक टी शर्ट दे रखी है जो कि किस तरह से फिल करनी है, ब्लू कलर से। तो यहाँ ब्लू कलर से फिल कर देना है इसको। ठीक है, इस तरह से हमें फिल कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, complete the following sentence using clues. यहाँ क्लूज दे रखे हैं आई, थ्री, अलवर, राहुल, कमल। तो हमें क्या करना है, इन क्लूज का यूज करते हुए सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। जैसे फर्स्ट सेंटेंस है हेलो, blank am Rahul. तो आपको ध्यान रहना चाहिए कि आई किसके साथ में यूज़ होता है, एम के साथ में। तो यहाँ एम के साथ में क्या यूज़ होगा, आई का यूज़ होगा। और यहाँ बता रहा है hello I am what name बता रहा है, तो यहाँ राहुल लिख सकते हो आप या कमल लिख सकते हो, क्योंकि दोनों नेम में से कुछ भी एक यहाँ नेम आएगा। तो यहाँ मैंने यहाँ लिख दिया है जैसे कमल, Rahul, hello I am Rahul. Second है I live in, अब कहाँ रहते हैं, कहाँ है, जगह का नाम कौन सा है दिए गए क्लूज में, अलवर। तो यहाँ लिख देना है I live in Alwar. Third है आई स्टडी इन क्लास, अब यहाँ क्लास का नेम लिखना है, तो यहाँ थ्री ओनली थ्री दे रखा है तो थ्री लिख देना है, I study in class three. Fourth है माय फ्रेंड्स नेम, अब यहाँ पहले हमने राहुल को लिख दिया है तो अब बचा कौन, कमल बचा, तो यहाँ लिख देंगे हम Kamal. My friend's name is Kamal. Okay, तो इस तरह से ये था assessment नंबर फर्स्ट का सॉल्यूशन। अब देखेंगे जो कि आपके पेज नंबर 55 पर स्थित है। नेक्स्ट देखेंगे worksheet फिफ्थ का सॉल्यूशन जो कि पेज नंबर 56 पर स्थित है। यहाँ क्या करना है, कैन राइट स्मॉल लेटर्स। हमें क्या करना है, कॉलम में, प्रॉपर कॉलम में हमें दिए गए हैं कुछ लेटर्स, स्मॉल लेटर, ओके, आपके अल्फ़ाबेट से रिलेटेड। तो यहाँ हमको क्या करना है, सेम उसी कॉलम में जिस तरह से ये लिखे गए हैं करेक्ट स्ट्रोक में आपको भी स्मॉल लेटर दिए गए ब्लैंक्स में लिखना है, ठीक है। जैसे यहाँ A C E I M N O दे रखा है, तो यहाँ जैसे बीच वाले कॉलम को यूज़ करते हुए, बीच वाला जो स्ट्रोक है उसे यूज़ करते हुए ये लिख दिया है, जैसे मैंने एग्जाम्पल के तौर पे आपको इन सब में इस तरह से ही लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट है R S U V W X Z, तो यहाँ इसे भी इसी तरह से लिख देना है, आर को आर के स्ट्रोक में, एस को एस के स्ट्रोक में, U V W X Z, इसी तरह से आपको नीचे दिए गए ब्लैंक्स में इन करेक्ट स्ट्रोक का यूज़ करते हुए, ठीक है, इन्हें ध्यान से देखिए, देन जैसे ये लिखे हुए आपको ऐसे ही लिखना है। तो ये था worksheet फिफ्थ का सॉल्यूशन, और लास्ट इस वीडियो में देखेंगे worksheet सिक्स का सॉल्यूशन। इससे आगे हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो चलिए देखते हैं worksheet सिक्स का सॉल्यूशन, जहां लिख रखा है rewrite these letter in proper column. तो यहाँ भी स्मॉल लेटर दे रखे हैं हमें, तो हमें प्रॉपर कॉलम में जैसे, अ, जैसे दे रखे हैं ये वैसे ही यूज़ करना है। इससे पहले वाले में बीच वाले स्ट्रोक के लेटर थे, ठीक है। अब यहाँ फर्स्ट और सेकंड स्ट्रोक को यूज़ करते हुए जो लेटर हैं वो लिखे गए हैं, जो कि कौन-कौन से होते हैं, B D H K L T, ठीक है। तो यहाँ लिख दिया है इनको। तो यहाँ मैंने जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताया है, इसी तरह से आपको करेक्ट स्ट्रोक का यूज़ करते हुए यहाँ लिखना है, बीच और फर्स्ट को यूज़ करना है, ठीक है। आपको ध्यान रखना है, दोनों लाइनों का यूज़ करते हुए इन स्ट्रोक, इन लेटर्स को लिखना है, ठीक है। तो ये था आपका worksheet सिक्स का सॉल्यूशन जो कि पेज नंबर 57 पर स्थित है। इस तरह से हमने यहाँ देखा worksheet six, worksheet fifth, assessment number first और worksheet फोर्थ का कंप्लीट सॉल्यूशन। इससे आगे हम और भी वर्कशीट के सॉल्यूशन देखते रहेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।